नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ओनली पीसीएस पे। देखिए ये नेक्स्ट लेक्चर है हमारा, जो पार्ट वन पहले आ चुका है, पार्ट टू है ये पेपर टू का। Uppcs mains की सीरीज़ जो दो, 2018 की चल रही है, उसमें ये हमारा पेपर टू का जीएस का जो पेपर टू है उसमें ये हमारा भारतीय संवैधानिक योजनाओं की अन्य प्रमुख लोकतांत्रिक देशों के साथ तुलना करनी है। तो ये टॉपिक है, टॉपिक नंबर पाँच आप सिलेबस में चेक कर लीजिए, क्योंकि सिलेबस आपको रटा होना चाहिए। तो ये ध्यान दीजिए वर्ड पे कि प्रमुख लोकतांत्रिक देशों के साथ हमें तुलना करनी है अपने भारतीय संविधान की। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले हमने ब्रिटिश संविधान के साथ तुलना कर ली है, इसमें अब देखेंगे हम आ, अमेरिकी संविधान के साथ। तो चलिए देखिए फ्रेमिंग इस तरीके से होगी, मुख्य विशेषताएं देखेंगे इसमें, है ना। उसके बाद राज्य के अंगों में कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका के बारे में देखेंगे, और सारांश आप पूरा जब तैयार कर लेंगे तो खुद भी कर सकते हैं इसके साथ, ठीक है ना। तो चलिए शुरुआत करते हैं। शुरुआत करने से पहले थोड़ा सा इसकी लोकेशन देख लेते हैं ज्योग्राफिकल, जिससे कि आपको दिमाग में एक स्ट्रक्चर बन जाएगा। चलिए देखिए ये है हमारा इंडिया, है ना, ये प्यारा भारत है हमारा। यहाँ से अगर हम चलेंगे पश्चिम की तरफ तो देखिए ये अब पाकिस्तान, ईरान, अफगान, ये सब इससे साइड में पश्चिम में जाएंगे तो इसके और देखिए इधर अटलांटिक महासागर पड़ेगा। ये आपका यूरोप है, नीचे दक्षिण अफ्रीका महाद्वीप, ये यूरोप है पूरा। तो यूरोप के पश्चिम में देखेंगे तो आप ये अटलांटिक महासागर देखेगा आपको, क्या है, अटलांटिक महासागर दो भागों में बटा हुआ है, नॉर्थ अटलांटिक और नीचे साउथ। तो नॉर्थ अटलांटिक के महासागर के ईस्ट जब वेस्ट में आप देखेंगे तो क्या पड़ेगा, ये उत्तरी अमेरिका महाद्वीप, ये पूरा का पूरा बोला जाता है उत्तरी अमेरिका महाद्वीप। इसी में देखिए अमेरिका एक देश है, है ना। अब लोकेशन देख लेते हैं। देखिए ये है अमेरिका, इसके ऊपर है कनाडा और इसके नीचे है मैक्सिको। नीचे करके देख लेते हैं, देखिए मैक्सिको, ठीक है ना। तो अमेरिका के पूरब पूरब में क्या है, अटलांटिक महासागर, और साउथ में आपको मिलेगा ये गल्फ, मैक्सिको की खाड़ी, ठीक है ना। और इसके पश्चिम में आप देखेंगे तो प्रशांत महासागर है, वो भी नॉर्थ वाला, है ना, उत्तरी प्रशांत महासागर। चलिए अब इसको जूम करके देख लेते हैं अमेरिका को। ये देखिए ये है यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, जिसे यूएसए बोला जाता है। पचास राज्य हैं, कितने हैं, फिफ्टी स्टेट इसमें है, पचास राज्यों से मिलके बना ये संघ, ठीक है ना। संघ का बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, अमेरिका को ही लिया जाता है मैक्सिमम। तो देखिए इसकी राजधानी को देख लेते हैं कहाँ पर है। तो ये देखिए आप इसके, ये दे, आपको दिखेगी यहाँ पे राजधानी किधर गई, ये वॉशिंगटन डीसी आपकी राजधानी है ये यहाँ पे। तो आपको क्वेश्चन एक बताना है कमेंट बॉक्स में कि वॉशिंगटन डीसी किस नदी के किनारे बसा हुआ है, ठीक है ना, अमेरिका की जो राजधानी है। तो इसमें देखिए ये आपके नाम दिए गए हैं, वर्जीनिया स्टेट है ये सब, वेस्ट वर्जीनिया, और आपके जितने भी देख रहे हैं पिट्सबर्ग, पेनिसल्वेनिया, है ना, फिलाडेल्फिया, न्यूयॉर्क, ये आपके कोलंबस। तो ये सब क्या है, इसके पचास राज्य हैं, इनका नाम है। अब देखिए थोड़ा सा ये जान लीजिए, क्योंकि जब संविधान पढ़ेंगे तो बहुत अच्छे से पढ़ने के लिए थोड़ा सा ज्योग्राफी आपका क्लियर होना चाहिए। देखिए जिस जिस हम हम पे जिसकी हम जिसके गुलाम रहे थे उसी का गुलाम रहा था अमेरिका, है ना। किसके रहे थे हम, तो यूनाइटेड किंगडम यानी ब्रिटेन के। इसे इसको यूनाइटेड किंगडम भी बोला जाता है। कई सारे इसमें छोटे छोटे आइलैंड वगैरह भी आते हैं, जैसे आयरलैंड वगैरह, है ना। तो इसी के स्ट्रक्चर में देखिए, ये जब खोज शुरू हुई थी भारत की, तो उसी में चौदह सौ बानवे में करीब अमेरिका को खोजा गया था। आपको पता है यहाँ पे पहले, इससे पहले कि अमेरिका कोई जानता नहीं था कि अमेरिका भी कोई ऐसा महाद्वीप है, है ना। तो इसी में खोज में क्या हुआ, इन जो कोलंबस ने खोजा था अमेरिका को, तो वो खोजने के बाद वहाँ जो लोकल जनजातियाँ रहती थीं तो उनको इसने नाम दे दिया था रेड इंडियंस। उसके बाद में यहाँ से लोग यूरोप से जाके बसने लगे, और क्योंकि यहाँ पे प्राकृतिक संसाधन और खनिज संसाधनों का बहुत ज़्यादा भंडार था, तो उसी को यहाँ से ये लोग लेके आते थे यूरोप में, है ना। तो विकास सारा कहाँ पे हो रहा था, यूरोप में। लेकिन इनकी जो जो लोग यहाँ से गए थे यूरोप से, उनकी जो आने वाली पीढ़ियाँ थीं वो वहीं पे बसने लगी और वो अपने आप को अमेरिकन बोलने लगे। तो ये अमेरिका जो चौदह सौ बानवे में इसकी खोज होने के बाद में जो आज़ादी के लिए लड़ाई लड़ी इन्होंने, है ना, ये सॉरी गलत हो गया, चौदह सौ बानवे के बाद में इन्होंने आज़ादी लड़ी अपने आप, तो सत्रह सौ छिहत्तर में ये आज़ाद होते हैं। उसके बाद देखिए संविधान बनता है यहाँ पे, तो ये विश्व का पहला लिखित संविधान था। और ये बनाया किसने था, तो यूरोप के जो लोग आके बसे थे यहाँ पे, उन्हीं के वंशजों ने ये संविधान बनाया था। चलिए अब देख लेते हैं संविधान के बारे में क्या-क्या स्पेशल है इसमें। चलिए इसमें प्रमुख विशेषताओं से शुरुआत करते हैं हम। तो देखिए इसमें मात्र सिर्फ सात अनुच्छेद हैं और सत्ताईस बार अब तक संशोधन हो चुका है। ये लागू कब हुआ था संविधान, तो हमने बताया कि आज़ाद कब हुआ था अमेरिका, सत्रह सौ छिहत्तर में, और सत्रह सौ अट्ठासी में तेरह सितंबर को ये लागू हो गया था संविधान, है ना। मात्र सत्ताईस अनुच्छेद है। लेकिन ये याद रखिए कि देखिए यहाँ पे जैसे संघ बोला जाता है, भारत भी एक संघ का ही उदाहरण है और अमेरिका भी है, तो यहाँ केंद्र और राज्यों का अस्तित्व दोनों जगह है। लेकिन यहाँ अमेरिका में क्या है कि राज्यों के संविधान अलग हैं और केंद्र का संविधान अलग है, लेकिन भारत के परिप्रेक्ष्य में केंद्र और राज्यों के संविधान एक ही है, इसलिए भारत का संविधान ब्रॉड भी हो जाता है कंपैरिजन टू यूएसए, है ना। तो यही है मेन सात अनुच्छेद हैं, सत्ताईस बार सवा दो सौ साल से ज़्यादा हो चुके हैं इनके संविधान को लागू हुए और अभी तक मात्र सत्ताईस संशोधन हुए हैं, जबकि भारत में आपको पता है सौ से ज़्यादा निकल चुके हैं, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट इसकी विशेषता देख लीजिए, दोहरी नागरिकता, यानी केंद्र की भी अलग है, राज्य की भी अलग है, जबकि भारत में इकहरी नागरिकता है, केंद्र राज्य यानी भारतीय नागरिकता है एकमात्र। और देखिए भारत, इसमें राष्ट्रपति प्रणाली अपनाई गई है, है ना। कार्यकाल इनका राष्ट्रपति का चार वर्ष होता है। और कौन सी प्रणाली है? राष्ट्रपति प्रणाली अपनाई गई है। इसमें क्या होता है, शक्तियों का पृथक्करण स्पष्ट तरीके से होता है। जैसे राज्य के तीन अंग थे, कार्यपालिका है ना, विधायिका और आपकी न्यायपालिका। तो इन तीनों का कार्यक्षेत्र एकदम अलग होता है, एक दूसरे के कामों में इंटरफेयर नहीं होता है यहाँ पे। लेकिन चेक एंड बैलेंस इसमें बना रहता है, एक दूसरे से ये लिंक रहते हैं, जो कि कोई संस्था क्या करे, कोई अपने को आ, इतना शक्तिशाली बना दे कि दूसरे के जो कार्य क्षेत्र है उसमें क्षेत्राधिकार में इंटरफेयर करने लगे, है ना। तो ये शक्तियों का विभाजन अच्छे से होता है राष्ट्रपति प्रणाली में। नेक्स्ट देखिए, अमेरिका में द्वैत शासन है। ये अमेरिका क्या है, द्वैत शासन का एक अच्छा अच्छा एग्जाम्पल है, जबकि भारत में सहकारी संघवाद का उदाहरण है भारत। तो चलिए इनके बारे में देख लेते हैं अच्छे से, ये क्या क्या है। देखिए द्वैत शासन की विशेषताएं होती हैं, अपकेंद्रीय संघवाद होता है, कौन सा? अपकेंद्रीय संघवाद होता है, सममिति संघवाद और विधायी संघ संघवाद, और इसे बोला जाता है अविनाशी राज्यों का अविनाशी संघ। यानी कि इसमें पचास राज्य हैं तो पचास ही राज्य होंगे। अब इनको, इन्हें इन सीमा को घटाया बढ़ाया बढ़ा के कोई नया राज्य नहीं बनाया जा सकता है और ना ही केंद्र को ख़त्म किया जा सकता है, इसका सीधा सा मतलब है। तो शुरुआत में ऐसा नहीं था, जब संविधान बना था तो वहाँ पे तेरह राज्य थे, लेकिन जब अब पचास हो गए तो अब इसके बाद में ये प्रोविज़न कर दिया गया है कि इससे ज़्यादा राज्य नहीं बनेंगे, तो ये अब अविनाशी राज्यों का अविनाशी संघ है। और जबकि भारत क्या है, विनाशी राज्यों का अविनाशी संघ है। इसका मतलब है कि राज्य, एक राज्य से दूसरा राज्य काट के बनाया जा सकता है, राज्यों का विनाश हो सकता है। जैसे अभी आंध्र प्रदेश से तेलंगाना को बनाया गया, उत्तर प्रदेश से उत्तराखंड को बनाया गया, ये इसके एग्जाम्पल हैं। तो राज्यों का विनाश किया जा सकता है, लेकिन संघ का विनाश नहीं किया जा सकता है भारत में, ठीक है ना। अब देखिए इन शब्दावलियों को समझ लेते हैं जो दी हैं। अपकेंद्रीय संघवाद क्या होता है, तो इसमें होता क्या है कि संघ और जो केंद्र और राज्य होते हैं उनमें पूर्ण रूप से स्वतंत्र होते हैं एक दूसरे से, ऐसे संघ में, अपकेंद्रीय संघवाद में, और अपने आप में ये पूर्ण सरकार होती है अपकेंद्रीय संघवाद में। जबकि अभिकेंद्रीय संघवाद में क्या होता है, ये दोनों एक दूसरे से स्वतंत्र नहीं होते हैं, एक दूसरे का जो कार्य होता है उसमें निष्पादन करने के लिए एक दूसरे के ऊपर ये निर्भर रहते हैं, ठीक है ना। और ज़्यादातर केंद्र के पास ही आमतौर पर जो अधिक नियंत्रण की शक्तियाँ होती हैं वो इसमें केंद्र के पास ही होती हैं। अगर सममिति संघवाद का आ, मतलब समझें हम तो इसमें जो देखेंगे आपके दो सदन होते हैं भारत में भी, लोकसभा और राज्यसभा। तो इसमें राज्यसभा और यहाँ पे राज्यसभा के ही तौर पे बोला जाता है सीनेट एक जो उच्च सदन है। तो देखिए राज्यसभा में हर राज्य का प्रतिनिधित्व सेम नहीं है, बराबर नहीं है, जबकि सीनेट में हर राज्यों का, सभी राज्यों का प्रतिनिधित्व समान है, यानी कि पचास राज्य और इसमें सीनेट में सौ सीटें हैं, तो दो दो सीटें सभी राज्यों को मिली हुई हैं, इसीलिए इसे सममिति संघवाद बोला जाता है, जबकि भारत में विषममिति संघवाद है, ठीक है ना। तो भारत में कैसा है, विषममिति संघवाद है, क्योंकि यहाँ पे राज्यसभा में सबके लिए सीटें इक्वली आवंटित नहीं है। विधायी संघवाद की बात करें तो ये एक अमेरिका अच्छा एग्जाम्पल है इसका। इसका मतलब सीधा सा है कि कानून की जो निर्माण की प्रक्रिया होती है उसमें राज्यों का वर्चस्व प्रभुत्व रहता है इसमें विधायी संघवाद में। जबकि कार्यकारी संघवाद में क्या होता है, राज्य सिर्फ इसमें कार्यकारी स्तर पर ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, इसमें विधायी प्रक्रिया में इनकी भूमिका नहीं ज़्यादा होती है, ठीक है ना। और इसकी तो हमने बात कर ली अविनाशी राज्यों का, विनाशी राज्यों का। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं इसमें अब प्रोविजंस क्या क्या हैं विशेषताओं में। देखिए अमेरिका में राष्ट्रपति कौन बन सकता है, तो अमेरिका में ही जन्मा नागरिक हो वही राष्ट्रपति बन सकता है और 35 वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो। लेकिन भारत के संदर्भ में ऐसा नहीं है, भारत में भारत का कोई भी नागरिक राष्ट्रपति बन सकता है, ठीक है ना। और देखिए अमेरिका का जो संविधान है वो मॉन्टेस्क्यू और जॉन लॉक के जो सिद्धांत है शक्ति के पृथक्करण के सिद्धांत का कठोरता से ये पालन करता है। यानी यहाँ पे जो मॉन्टेस्क्यू और जॉन लॉक के जो शक्ति के पृथक्करण के सिद्धांत है वो अच्छे से लागू होते हैं। यहाँ पे शक्ति के पृथक्करण का सिद्धांत क्या है, इन्होंने कहा था कि एक अच्छा शासन तभी बनाया जा सकता है जब शक्तियों का स्पष्ट तरीके से विभाजन होगा। किस किस के बीच में, तो आप इसे ले सकते हैं आपकी कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका के बीच में स्पष्ट तरीके से अगर शक्तियों का विभाजन हो तो इसे आप अच्छे से शासित कर सकते हो किसी भी राज्य को। तो ये इसी से संबंधित है, हमें ज़्यादा इनके डिटेल में जाना नहीं है क्योंकि ये थ्योरेटिकल जो थ्योरी वाला पोर्शन आ जाता है, है ना, सैद्धांतिक चीज़ें हैं। आप कहेंगे तो मैं स्पेशल इस पर वीडियो बना दूंगा, ठीक है ना। नेक्स्ट देखिए अमेरिका में मौलिक अधिकारों को क्या बोला जाता है, बिल ऑफ राइट्स। देखिए शुरू में जब अमेर संविधान बना था अमेरिका का तो शुरू में मौलिक अधिकार नहीं थे, लेकिन जब एक से लेके दस तक संविधान संशोधन हुए तो उनके द्वारा संविधान में मौलिक अधिकार डाले गए थे, ठीक है ना। तो ये याद रखिएगा। देखिए अमेरिका में विधि की सम्यक प्रक्रिया यानी due process all of law के लागू होती है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब, और जबकि भारत में कौन सी होती है, विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया यानी रूल या लॉ एस्टेब्लिश बाय Sorry procedure establish by law, यानी विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया भारत में है, जबकि ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ यानी विधि की सम्यक प्रक्रिया कहाँ पर है, अमेरिका में है। देखिए इसमें होता क्या है, सीधी सीधी बात है कि इसमें प्रक्रिया, कोई भी कानून जब बनता है, मान के कानून कहाँ पे बनता है तो विधायिका में यानी संसद में, तो उस कानून ऐसा होना चाहिए विधि की, विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया में कि जो कानून बन रहा है उसमें किस जो प्रक्रिया का पालन किया जा रहा है कानून बनाने में, वो संविधान में दी गई प्रक्रिया के तहत ही पाल, पालन हो रहा है उस प्रक्रिया का, तो तो सही है। अगर उसका पालन नहीं हो रहा है तो उसका जुडिशियल रिव्यू किया जा सकता है न्यायपालिका के द्वारा। लेकिन ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ में क्या होता है, ये एक कदम आगे है विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया से। देखिए इसमें क्या होता है, प्रक्रिया तो देखी जाती है, प्रक्रिया सही है या गलत है, है ना। अगर गलत होगी तो वहीं पे शून्य हो जाएगा वो जो कानून बन रहा होगा। लेकिन अगर प्रक्रिया भी सही है तो इसमें एक चीज़ और देखी जाती है कि जो कानून बन रहा है उसकी विषय वस्तु क्या है, विषय वस्तु ठीक है, इथिकल है यानी नैतिक है या नहीं है, तो इन सारी चीज़ों को कहाँ पे फोकस किया जाता है, ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ में, जो कि आपकी लागू है ये अमेरिका में, ठीक है ना। ये थोड़ा सा ब्रॉड कॉन्सेप्ट है, अगर आप कहेंगे तो इस पर एक अलग से वीडियो मैं बना दूंगा, क्योंकि ये थोड़ी सी लंबी प्रक्रिया है समझने के लिए, है ना। तो आप अगर द, चाहते हैं इस पे वीडियो बनाना तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता दीजिए, आठ से दस लोग भी अगर बोलेंगे तो मैं इस पे वीडियो बना दूंगा, ठीक है ना। नेक्स्ट देखिए, अमेरिका में आपातकाल का कोई प्रावधान नहीं है, और जो अवशिष्ट शक्तियां होती हैं वो राज्यों के पास होती हैं। आपको पता होगा भारत में देखें तो शक्तियों का विभाजन कैसे हुआ है केंद्र और राज्यों के बीच में, तो सातवीं अनुसूची देखेंगे तो केंद्र सूची है, एक राज्य सूची है, एक समवर्ती सूची है, है ना। इसी तरीके से तो है। तो इसमें शक्तियों का विभाजन कर दिया गया है कि केंद्र में कौन से आएंगे, राज्य में कौन से विषय आएंगे, जिन पे केंद्र सूची में केंद्र ही कानून बनाएगा, राज्य सूची पे राज्य कानून बनाता है, और समवर्ती सूची पे राज्य और केंद्र दोनों कानून बनाते हैं। लेकिन दोनों जब कानून बना देते हैं तो उस परिस्थिति में अगर कानून एक दूसरे से लैप्स होते हैं तो क्या होता है, केंद्र के ही कानून को महत्व दिया जाता है, ठीक है ना। और राज्य सूची में राज्य ही बनाता है मोस्टली साधारण परिस्थितियों में। लेकिन जब राज्यसभा अगर इसे क्या करती है, राज्यसभा आर्टिकल 149 के तहत क्या कर सकती है, ये लोकसभा को अधिकार दे सकती है राज्य सूची पे भी कानून बनाने का, है ना। तो इस तरीके से अगर राज्य भी चाहें, अगर राज्य चाहे कि केंद्र अगर राज्य उस राज्य के लिए कानून बनाए तो भी बना सकती है, या दो या दो से अधिक राज्य ये उनसे अनु क्या करें, केंद्र से बोलते हैं कानून बनाने की, तब भी केंद्र कानून बना सकता है। देखिए इन तीनों के सिवा, जो केंद्र सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची के सिवा जो विषय बचते हैं, जो कि भविष्य में उभरते हैं, उनको बोलते हैं अवशिष्ट विषय, जो तीनों सूचियों में नहीं है। उन अवशिष्ट विषयों पर हमारे यहाँ इंडिया में केंद्र केंद्र के पास हैं ये अवशिष्ट शक्तियाँ, जबकि अमेरिका में राज्यों के पास हैं, ठीक है ना। तो इसे अच्छे से याद रखिएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं हम राष्ट्रपति का निर्वाचन। देखिए अप्रत्यक्ष रूप से होता है, पहली बात तो ये है ना कि निर्वाचन कैसे होता है, तो राष्ट्रपति का निर्वाचन करता है निर्वाचक मंडल, जिसे इलेक्टोरल कॉलेज बोला जाता है, ठीक है ना। देखिए इसमें जो सदन होते हैं दो होते हैं, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव और सीनेट, है ना। तो इसमें हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव की में कुल सदनों, कुल सदस्यों की संख्या कितनी है, 435, और सीनेट में 50 राज्यों हैं और संख्या कितनी है इसमें सदस्यों की 100, और तीन वॉशिंगटन डीसी से लिए जाते हैं जो कि राजधानी है इसकी। तो ये कुल मिला के 538 वोट जो हैं ये मिलके बनाते हैं इलेक्टोरल कॉलेज यानी निर्वाचक मंडल, और इसी से आप, इसी के बहुमत से निर्वाचन होता है किसका, राष्ट्रपति का, ठीक है ना। फिफ्टी परसेंट प्लस वन यानी 270 वोट इसमें से मिल जाते हैं तो राष्ट्रपति उसे नियुक्त कर दिया जाता है। देखिए ये महत्वपूर्ण है, यदि राष्ट्रपति का पद समय पूर्व रिक्त हो जाता है तो जितनी शेष अवधि बचती है उसके लिए इलेक्शन नहीं होता है, उसके लिए उपराष्ट्रपति ही राष्ट्रपति का पदभार संभालता है, वही राष्ट्रपति बनता है, है ना। राष्ट्रपति का इलेक्शन उसी टाइम पे होता है, नवंबर महीने में इलेक्शन होता है और अप्रॉक्स 20 जनवरी को इसका कार्यकाल खत्म हो जाता है राष्ट्रपति का। अगर संडे पड़ता है 20 को तो 21 को खत्म हो जाता है इसका कार्यकाल, तो ये याद रखिएगा, ठीक है ना। महाभियोग की प्रक्रिया देख लेते हैं। महाभियोग की प्रक्रिया में क्या होता है, देखिए भारत में क्या है, केवल संविधान के उल्लंघन के आधार पे ही महाभियोग चलाया जा सकता है राष्ट्रपति पे, लेकिन यहाँ पे आधार इसके बढ़ जाते हैं। अगर राष्ट्रपति देशद्रोह से संबंधित ऐसा कोई केस होता है, रिश्वत से संबंधित या आचरण दुष्कर्म संबंधी कोई गंभीर अपराध होता है, तब भी महाभियोग चलाया जाता है, जा सकता है अमेरिका के राष्ट्रपति पर। आरोप कौन लगाता है, तो देखिए आरोप हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव यानी प्रतिनिधि सभा में लगाया जाए लगाया जाएगा और इसे पास किया जाएगा कितने बहुमत से, दो तिहाई बहुमत से पास किया जाएगा। फिर दूसरे सदन को भेजा जाएगा यानी सीनेट को, और वो भी इसे पास करेगी दो तिहाई बहुमत से। और ये बात याद रखिए, पीठ, इसकी पीठासीन अधिकारी कौन होगा इस समय जब इसकी महाभियोग की प्रक्रिया चल रही होगी तो सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश इस समय पीठासीन अधिकारी होता है, है ना। इसका कंपैरिजन आप भारत के, भारत में जो राष्ट्रपति में महाभियोग चलता है उससे भी कर सकते हैं, ठीक है ना।
नेक्स्ट देखते हैं इसमें, देखिए ये तो बात कर ली हमने, चुनाव नवंबर में होता है, 20 जनवरी को ऑलमोस्ट इसका कार्यकाल खत्म हो जाता है। उपराष्ट्रपति का भी सेम इसी तरीके का स्ट्रक्चर है, उसका भी चुनाव होता है, है ना, जिस तरीके से इसका होता है सेम टू सेम प्रणाली है, तो इसमें कुछ ज़्यादा पढ़ने की उपराष्ट्रपति में ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट देख लेते हैं हम। अब देखिए अमेरिका की विधायिका को देख लेते हैं, जो अंग थे हमारी कार्यपालिका तो हो गई। अब एक चीज़ और जान लीजिए, जो अमेरिका राष्ट्रपति होता है उसका जो मंत्रिमंडल होता है वो राष्ट्रपति ही अपने मर्जी से किसी को भी नियुक्त कर सकता है, उसमें उसमें इसका विधायिका का कोई रोल नहीं होता है। जैसे हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव और सीनेट से नहीं लिए जाते हैं कोई भी मेंबर, यानी कि ये सेपरेशन ऑफ द पावर यानी शक्ति का पृथक्करण का सिद्धांत यहाँ क्लियर दिखता है। इनके इलेक्शन अलग होते हैं और बाकी <clears throat> कार्यपालिका का चुनाव होता ही है, आपको देख पता लगी गया अमेरिका में राष्ट्रपति के लिए, और इनका भी होता है। इसका दो साल के लिए होता है जबकि इसका छः वर्ष के लिए होता है, है ना। ये अपना राज्यसभा जैसी है और ये लोकसभा के जैसा है। 435 कुल सदस्य संख्या हो गई, इसलिए निचला सदन बोलते हैं। कार्यकाल आपको पता लग गया दो वर्ष के लिए। चुनाव इसका कैसे होता है, प्रत्यक्ष निर्वाचन प्रणाली के माध्यम से। अब देखिए सौ इसमें होते हैं, उच्च सदन है, ये तो बात कर ली। छः वर्ष इसका कार्यकाल होता है, एक बट्टे तीन सदस्य इसके प्रत्येक दो वर्ष बाद रिटायर्ड हो जाते हैं, है ना। अब देखिए ये सारी बातें हम कर चुके हैं। और प्रत्येक राज्य से इसमें सदस्यों की संख्या अलग अलग होती है, जबकि इसमें फिक्स होती है, ठीक है ना। और इसमें क्या होता है, साधारण विधेयक, धन विधेयक और संशोधन विधेयक में से संबंधित अधिकार इसको बराबर हैं सीनेट को, जबकि अपनी राज्यसभा के पास इतने अधिकार नहीं है, ठीक है ना। तो ये भी याद रखिएगा, ठीक है। अब देखिए सेपरेशन ऑफ पावर का एक चीज़ और यहाँ पे देख लीजिए कि राष्ट्रपति प्रणाली में और इसमें क्या अंतर है। वैसे तो हम कई बार इसे पिछले वीडियो में भी बता चुके हैं कि देखिए जो यहाँ पे जो चुनाव होता है राष्ट्र अपने यहाँ पे संसद में जो विधायिका का चुनाव होता है उसी विधायिका से बनती है कार्यपालिका, है ना। उस अलग से तो कार्यपालिका का चुनाव नहीं होता है, लेकिन राष्ट्रपति प्रणाली में राष्ट्रपति कार्यपालिका का अलग चुनाव होता है, यानी राष्ट्रपति का, और यहाँ पे विधायिका जो है ये यानी हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव और सीनेट में तो फिक्स होते हैं मेंबर, तो इस तरीके से इनका अलग चुनाव होता है, यानी एक ये कानून बनाती है और वो कार्यपालिका राष्ट्रपति वगैरह ये सब इम्प्लीमेंट करते हैं कानून को। अब देखिए न्यायपालिका देख लेते हैं यहाँ की, इसमें बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है उसे बताएंगे, जो कि अभी भारत के डिबेट में जो चल रहा है, है ना, नियुक्ति को लेके प्रोसेस क्या होना चाहिए। देखिए कुल नौ न्यायाधीश होते हैं, इसी में से एक मुख्य न्यायाधीश भी होता है और ये अपने पद पर आजीवन बने रहते हैं। अगर ये चाहें तो सत्तर वर्ष के बाद में ये अपने इस्तीफा भी दे सकते हैं, लेकिन आजीवन ये अपने पद पर रहते हैं, कोई इनका फिक्स नहीं है कार्यकाल। और जुडिशियल रिव्यू जो है अमेरिका के संविधान में है न्यायपालिका के पास, यहीं से हमने भी अडॉप्ट किया था। यथोचित विधि प्रक्रिया यानी ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ जिसका हम बता चुके हैं, ये पालन करता है यहाँ का न्यायपालिका, ठीक है ना।
तो ये देख लीजिए, इसकी पूरी हम बात कर चुके हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं। ये देखिए, प्राकृतिक विधि के सिद्धांत का पालन भी करती है न्यायपालिका, प्राकृतिक विधि के सिद्धांत का भी पालन करती है ये। नेक्स्ट आगे बात करते हैं। अब देखिए ये टॉपिक थोड़ा सा इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये आप सजेशन भी दे सकते हैं, जैसे कि न्यायिक नियुक्ति आयोग का जो गठन किया गया था, लेकिन उसके बाद में सुप्रीम कोर्ट ने उसे रिजेक्ट कर दिया था। किससे संबंधित था वो? तो वो था आपके न्यायाधीशों की नियुक्ति से संबंधित एक आयोग था जिसको कि असंवैधानिक घोषित कर दिया था न्यायपालिका ने, सुप्रीम कोर्ट ने। क्यों? क्योंकि उसमें बताया था कि कार्यपालिका का इंटरफेयर हो जाएगा उसमें और हमारी स्वतंत्रता भंग हो जाएगी, है ना। उस आधार पे उसने उसे असंवैधानिक घोषित किया था। तो देखिए अभी क्या है प्रोसेस, तो अभी देखिए जो नियुक्ति होती है न्यायाधीशों की, उसमें एक कोलेजियम के द्वारा होती है, कोलेजियम व्यवस्था है। उसमें जो सीजेआई होता है सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश प्लस चार वरिष्ठ न्यायाधीश मिलके ही किसी नाम को रिकमेंड करते हैं राष्ट्रपति के लिए और वही फिर राष्ट्रपति उसे नियुक्त कर देते हैं। तो ये अभी जो चल रहा है डिबेट में मुद्दा, लेकिन इसको इससे समझ सकते हो अमेरिका में कैसे नियुक्त होता है। तो देखिए अमेरिका में अंतिम फैसला राष्ट्रपति करता है, अंतिम निर्णय किसको नियुक्त करना है, लेकिन राष्ट्रपति जो नाम सुझाता है, जो सीनेट है यहाँ का, सीनेट को नाम सुझा, न्यायाधीशों के नाम सुझाता है और सीनेट क्या करती है, एक समिति का गठन करती है और वो समिति क्या करती है, उन नामों की जांच करती है कि वो नाम कहीं करप्शन में लिप्त तो नहीं है या किसी और किसी एक्टिविटीज़ में नहीं है। तो ऐसे में वो जांच करती है। जांच करने के बाद में इसे जनता के लिए भी राय के लिए रखा जाता है कि जनता की नज़र में तो नहीं है ऐसा, अगर इसने कोई करप्शन वगैरह में लिप्त हो तो, तो इसमें जनता भी भाग लेती है। यानी बहुत ही स्पष्ट और पारदर्शी तरीके से यहाँ नियुक्ति होती है न्यायपालिका की, तो बहुत ही ट्रांसपेरेंट मैनर में है। इसको आप सुझाव दे सकते हो किसमें, अगर आपसे क्वेश्चन मेंस में आता है न्यायिक नियुक्ति आयोग से संबंधित या न्यायाधीशों की प्रक्रिया से संबंधित, तो आप सुझाव इसमें दे सकते हो कि यहाँ भी देखिए कितने ट्रांसपेरेंट मैनर में नियुक्ति हो रही है न्यायाधीशों की और जनता भी डायरेक्ट भाग ले रही है। जबकि भारत में क्या होता है, एक बंद कमरे में कार्रवाई होती है, वहीं पे डिसीजन लिया जाता है कि किसको नियुक्त करना है किसको नियुक्त नहीं करना है, और जनता को तो तब पता लगता है जब वो नाम नियुक्त होने के बाद में राष्ट्रपति उन्हें नियुक्त करता है, तब जनता को पता लगता है कि कौन न्यायाधीश बनने वाला है, है ना। तो ये ट्रांसपेरेंट है, जबकि अपने यहाँ पे अंधकार में ये चीज़ें होती हैं। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, इसमें अमेरिकी संविधान में संशोधन देख लेते हैं। ये नेक्स्ट लास्ट चीज़ है, है ना। दो तरीके से होता है अमेरिकी संविधान में संशोधन। देखिए कांग्रेस द्वारा प्रस्तावित होता है। कांग्रेस क्या है यहाँ की विधायिका, जैसे अपने यहाँ संसद होती है वैसे यहाँ कांग्रेस बोला जाता है। तो कांग्रेस द्वारा प्रस्तावित और राज्यों द्वारा मंजूरी, तो एक तो तरीका ये हो गया, और दूसरा है राज्यों द्वारा प्रस्तावित और राज्यों द्वारा मंजूरी। तो देखिए इसमें पहले वाले में क्या होता है कि इसमें जो कांग्रेस के दोनों सदन होते हैं, यानी आप संसद समझ लीजिए इसे, तो इसमें दोनों को दो तिहाई बहुमत से किसी संशोधन को पारित करना होता है और फिर राज्यों को भेजा जाता है, और कम से कम तीन चौथाई राज्य, तीन चौथाई राज्यों राज्यों से इसका अनुमोदन मिलना चाहिए, तब ये कानून बनेगा। राज्यों के विधानमंडल हैं उनसे अनुमोदन जरूरी है तीन चौथाई। लेकिन भारत के परिप्रेक्ष्य में क्या है, है ना, आप पढ़ेंगे तो दो तिहाई ही राज्यों का अनुमोदन चाहिए। तो ये प्रक्रिया कठिन है भारतीय प्रक्रिया से, ठीक है ना। नेक्स्ट देख लेते हैं दूसरा तरीका। इसमें क्या होता है, दो तिहाई राज्य किसी भी संशोधन को प्रस्तावित करते हैं और कांग्रेस फिर क्या करती है, यानी वहाँ की विधायिका वो एक कन्वेंशन बुलाती है, आयोजन करती है उसका, उसमें फिर दोबारा से वोटिंग होती है। वोटिंग होने में उसमें तीन चौथाई राज्य अगर उसका अनुमोदन फिर से करते हैं तो वो कानून बन जाता है, ठीक है ना। तो ये प्रक्रिया होती है। देखिए कितनी ट्रांसपेरेंट है, और अपने यहाँ पे इसका क्या है तरीका वो देख लीजिए, है ना। तो अपने यहाँ की तो बात करेंगे नेक्स्ट जब टॉपिक पढ़ेंगे हम मेंस के, और भी जो भारतीय संविधान से संबंधित है, ये तो कंपैरिजन है, तो आप इतना तो पढ़े ही होंगे प्री के लिए भी, तो ये सारी चीज़ें तो आपकी वैसे भी क्लियर होंगी, तो आप कंपैरिजन अब आराम से कर सकते हैं, ठीक है ना। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर कुछ और चाहिए आपको तो अवश्य बताइए, किसी ऐसा टॉपिक जो आपकी समझ ना आता हो तो मैं उस पर वीडियो बना दूंगा, ठीक है ना। तो thank you, thank you so much.